करोना वाइरस पूरे विश्व में दस्तक दे चुका है और जिसका खौफ हर आम आदमी को है और बड़ी बात जो हम लेकर आ रहे हैं वो यह है कि करोना वाइरस जैसी घातक बिमारी से लड़ने के लिए देश के परधानमंत्री नरेंदर मोधी अपील कर चुके हैं लोगों स कि वह बकैदा आपने अपने घरों के बाहर लक्षमल्ड रेखा कीचलें अपने घरों से बाहर ना निकलें और जुरूरत की जो चीजें हैं वो उनको घर तक ही मिले इसको लेकर भी वो प्रदेश सरकारों से अपील कर चुके हैं कि वह ऐसे इंतजाम करें कि लोगों को रा आपके घर के दरवाजे पर एक लक्षमन रेखा खीच दी है आपको ये याद रखना है कि घर से बाहर पढ़ने वाला आपका सिर्फ एक कदम आपका सिर्फ एक कदम कोरोना जैसी गंभीर महामारी को आपके घर में ले आ सकता है लेकिन हर्याना की मनोहर सरकार ने ठेकों को खुला रखा है हम है इस समय अंबाला में नैशनल हाईवे पर और ये जो तस्वीरे हैं हम आपको दिखा रहे हैं ठेकों की शराप के जो ठेके हैं वो पूरे हर्याना में खुले रखे हैं उन पर कोई पबंदी नहीं है और जो ठेकों को बंद नहीं करवाया गया इन ठेकों को खुला रखा गया है ऐसे में सवाल ये है कि क्या इन ठेकों को खुला रखना जरूरी है मंदिर बंद है धार्मिक स्थान बंद है गुर्दवारे मजजद और जरूरत की जो बाकी दुकाने है वो बंद है फल फ्रूट की र पड़ गई चलिए वहराल हम चलते हैं लोगों के पास और लोगों से जानते हैं कि आखर शराब के ठेकों को खुला रखने के उपर उन लोगों का क्या कहना है और वो सरकार से किस तरीके की अपील कर रहे हैं क्या नाम है आपने क Hil districtsनिया के वंदिर है आहिए कि बैंजी ख्यानाश चाते हैं कि नहरात्रों के दिनों में मातर अनी का मंदर बंद हैं और शराब के ठेक खुले वेए हैं हंजी क्या के राजाति हो सरकार से बस यही कि आख 먹न करें जिस तरह और कि मैंजुआ वे राशन की द तो सुना आपने कि सरकार के इस फैसले को लेकर लोगों की क्या डिमांड है लोग सरकार के इस फैसले से नाखुश हैं लोगों को साफतोर पर यह एतराज है कि सरकार ने जो दुकाने हैं वो बंद कर दी हैं दुकानों पर बंदिशे लगा दी हैं लेकिन ठेके जो हैं वो निरंतर चल रहे हैं ठेकों पर कोई रोक टोक नही ऐसे में उन्होंने भी मुख्यमंत्री मसाहब से अपील की है वो अपील आपको सुनवाते हैं सरकार के फैसले से लोग नाखुश है और ठेकों पर ड्यूटी दे रहे लोग भी मुख्यमंत्री साहब से अपील कर रहे हैं कि वो ठेके बंद करवाएं ताकि वो भी अपने घर बैठ सकें लेकिन इस पूरे मामले पर हमने जब हरियाना के ग्रह मंत्री अनिलविज से बात की तो वो भी ठेके बंद करवाने के पक्ष में नजरा है विजने साफ तोर पर कहा है कि अगर अन्य चीजे बंद हैं तो ठेके भी बंद होने चाहिए और क्या कुछ कहा नहीं विजने आईए आपको सुनवाते हैं इस तरीके से नरेंदर मोदी ने कहा कि घर के बाहर लक्षमन रेखा खीच लें और दूसरी तरफ हरियाना में ठेके खुले हैं नहीं मैंने अधिकारियों से बात की है मुझे अमीद है जल्दी बंद हो जाएंगे नहीं मुझे इसकी जानकार ही नहीं है लेकिन मैंने आज अधिकारियों से बात की है कि ठेके खुले हैं और बाकी चीजे बंद हैं तो इसलिए ठेकों को भी बंद करवाया जाए तो सुना आपने की खुद हरियाना के ग्रह मंतरी अनीलवी जो है वो प्रदेश में ठेके खुले रखने के पक्ष में नहीं है उन्होंने साफतोर पर कहा है कि वो भी इस चीज के हक में नहीं है कि शराब के ठेके खुले रहें ऐसे में बड़ा सवाल हम हरियाना के मुख्यमंतरी के सामने और अपने दर्शोगों के सामने यही खड़ा कर रहे हैं कि आखिर हरियाना के मुख्यमंतरी मनोहरलाल खटर प्रदेश में जब सब कुछ बंद है लोकडाउन है पी-म मोदी लक्षमन रेखा की बात कर चुके हैं उसके बावजुद मुख्यमंतरी शराब के ठेके क्यों खुले रखना चाहते हैं आप अपनी राय हमें जमुरूर दीजिए कमेंट करके और मुख्यमंतरी के लिए जो हम ये बड़ा सवाल खड़ा कर रहे हैं इस पर अपनी राय जुरूर दीजिए हम इसी तरह प्रदेश से जुड़ी और अंबाला से जुड़ी हुई खबरें लेकर आपके सामने हाजिर होते रहेंगे आप हमें देखते रहे हैं फेस्बुक पेज़ पर और हमें यूट्यूब पर भी सब्काइब कीजिए